एक समय की बात है, पहाड़ियों और खिलते घास के मैदानों के बीच बसे एक सुरम्य गाँव में लुकास और मिया नाम के दो युवा। उनकी प्रेम कहानी गाँव की तरह ही आकर्षक थी और उनका बंधन जीवन की सरल लेकिन गहन सुंदरता का प्रमाण था। लुकास एक दयालु और मेहनती युवक था, जो अपने परिवार के खेत के प्रति समर्पण के लिए जाना जाता था। उसके पास एक मजबूत सुंदरता थी जो उसकी गर्म मुस्कान से पूरित थी, जिससे वह गाँव का दिल की धड़कन बन गया। दूसरी ओर मिया एक जीवंत और स्वतंत्र आत्मा थी। उसकी आँखें रात के आकाश में तारों की तरह चमक रही थीं, जो उसकी जिज्ञासा और जीवन के प्रति उत्साह को दर्शाती थीं। वह अपनी कलात्मक प्रतिभा और सुंदरता को छोटी से छोटी बारीकियों में देखने की क्षमता के लिए जानी जाती थीं। उनके रास्ते एक धूप भरी सुबह गाँव के बाजार में पार हुए। मिया अपने जटिल हस्तनिर्मित गहने बेच रही थीं और लुकास खेत की ताज़ा उपज प्रदर्शित करने के लिए वहाँ था। उनकी नजरें मिलीं और एक तात्कालिक संबंध बन गया, जिसे दोनों में से कोई भी नजरअंदाज नहीं कर सका। लुकास मिया की रचनात्मकता से मोहित हो गया था, जबकि मिया लुकास के वास्तविक और देखभाल करने वाले स्वभाव से आकर्षित हुई थी। जैसे जैसे दिन हफ्तों में बदलते गए, उनकी बातचीत और अधिक होती गई। लुकास अक्सर मिया के लिए अपने खेत से जंगली फूलों का गुलदस्ता लाता था और बदले में वह उसे अपने हाथ से बने गहनों का एक टुकड़ा उपहार में देती थी। उन्होंने नदी के किनारे बातें करते हुए एक विशाल ओक के पेड़ की छाया के नीचे सपने और आकांक्षाएँ साझा करते हुए घंटों बिताए। उनका प्यार मिया के बगीचे में फूलों की तरह खिल गया, जिससे उनके जीवन में रंग और खुशी आ गई। गाँव की मनमोहक पगडंडियों की खोज, स्थानीय उत्सवों में भाग लेने और व्यस्त समय में एक दूसरे की मदद करने से वे अविभाज्य हो गए। गाँव वाले उनके रिश्ते की प्रशंसा करते थे, अक्सर टिप्पणी करते थे कि वे एक दूसरे के कितने पूरक हैं। हालाँकि सभी प्रेम कहानियों की तरह लुकास और मिया को भी चुनौतियों का सामना करना पड़ा। फार्म के प्रति लुकास की प्रतिबद्धता का मतलब कभी-कभी लंबे समय तक काम करना होता था, जिससे मिया उसकी कंपनी के लिए तरसती रहती थी। मिया की दुनिया तलाशने की इच्छा लुकास की गाँव के प्रति जड़ता से टकरा गई। फिर भी उनका प्यार इन तूफानों का सामना करने के लिए काफी मजबूत था। एक शाम नारंगी और गुलाबी रंगों से रंगे आकाश के नीचे लुकास मिया को गाँव की ओर देखने वाली एक पहाड़ी की चोटी पर ले गया। वहाँ उन्होंने अपनी गहरी भावनाओं को कबूल किया और वादा किया कि जिंदगी चाहे जहाँ भी ले जाए, वह उनके साथ खड़े रहेंगे। बदले में मिया ने अपने प्यार और सपनों को साझा किया, एक ऐसा जीवन बनाने की इच्छा व्यक्त की जो उनकी व्यक्तिगत आकांक्षाओं को मिश्रित करे। और इस तरह लुकास और मिया की प्रेम कहानी फलती फूलती रही।